ठंड में पराठे खाने का मजा ही अलग है और जब ये मूली के हों तो बात ही अलग है। नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल BRGK पीडिया पर, जहां हम लाते हैं आपके लिए सेहत और पोषण से जुड़े अनमोल सुझाव। साथियों, आखिर मीठी और टेस्टी मूली आती भी सर्दियों में ही है। मूली सेहत के लिए बहुत लाभदायक है। इतना ही नहीं, खराब डाइजेशन और पीलिया में तो इसका सेवन जानबूझकर करवाया भी जाता है। लेकिन क्या आपको पता है कि मूली के पराठों के साथ कुछ चीजों को किसी भी हाल में नहीं खाना चाहिए? लेकिन लोग अनजाने में मजे से इनको मूली के परांठों के साथ खाए जा रहे हैं। इससे धीमे धीमे फैलता है इस कॉम्बिनेशन का जहरीला असर। इसलिए अगर ठंड में आप मूली के पराठे खा रहे हैं तो इन चीजों के साथ खाने से बचने की कोशिश करें। इनका असर एकदम तो नहीं दिखता, लेकिन धीरे धीरे यह शरीर के कई सिस्टम को खराब कर सकता है। मूली की तासीर और प्रवृत्ति कुछ फूड्स की तासीर और प्रवृत्ति के साथ कतई मेल नहीं खाती। इसके कारण शरीर में कई सारे साइड इफेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं। मूली का सेवन बहुत ही ध्यान से करना चाहिए। अगर आप इसे गलत फूड्स के साथ जोड़कर खाएंगे तो परेशानियां बढ़ सकती हैं। हो सकता है कि आपको एकदम इन समस्याओं का सामना न करना पड़े, मगर धीरे धीरे ये गंभीर हो सकती हैं और संभाले नहीं संभलेंगी। तो चलिए जानते हैं वो कौन कौन सी चीजें हैं जिनको मूली के परांठे के साथ कतई नहीं खाना चाहिए। पहली चीज है चाय। साथियों, चाय के बिना पराठों का स्वाद नहीं मिलता, मगर डॉक्टरों के मुताबिक यह स्वाद सेहत के लिए नुकसानदायक हो सकता है। दोनों खाद्य पदार्थ मिलकर पाचन खराब कर देंगे और गैस एसिडिटी बनाएंगे। दोनों की प्रकृति एक दूसरे से अलग होती है। इस समस्या को नजरअंदाज करने पर आगे जाकर हाइपर एसिडिटी या गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल इसोफेगियल रिफ्लक्स डिजीज हो सकती है। दूसरी चीज है दूध। मूली के साथ दूध का सेवन करने से भी बचना चाहिए। एक्सपर्ट्स ने कहा है कि इन दोनों चीजों का एक साथ सेवन पूरे शरीर के लिए नुकसानदायक है। इसकी वजह से कुछ लोगों में स्किन डिजीज देखने को मिलती है, जो समय के साथ गंभीर होती जाती है। तीसरी चीज है दही। मूली पराठों के साथ दही भी नहीं खाना चाहिए। इसका पहला कारण तो यह है कि दही को दूध से बनाया जाता है और दूध के उत्पाद मूली के साथ नहीं बनते हैं। दूसरा यह कि पराठा एक फैटी फूड है जो दही के साथ मिलकर पाचन क्रिया को धीमा कर सकता है। लंबे समय तक यह आदत आपकी चर्बी को बढ़ा सकती है। चौथी चीज है करेले की सब्जी। अगर आप मूली पराठा को करेले की सब्जी के साथ खा रहे हैं तो इस आदत को भी छोड़ दें। यह आपके डाइजेस्टिव और रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के लिए नुकसानदायक हो सकती है। अस्थमा के मरीजों में यह गंभीर लक्षण दिखा सकती है। पांचवी चीज है खट्टे फल। खट्टे फलों जैसे संतरा, सेब, नींबू या अन्य खट्टी चीजों के साथ मूली खाने से पेट में एसिड बनने की संभावना बढ़ जाती है। यह पाचन प्रक्रिया को बाधित कर सकता है और गैस या अपच की समस्या हो सकती है। अगर आप मूली के परांठे खाने से पहले या बाद में ऐसे खट्टे फल खाने की सोच रहे हैं तो यह गलती भारी पड़ सकती है। सातवीं चीज है गुड़। गुड़ गर्म तासीर वाला होता है और मूली ठंडी तासीर वाली। इन दोनों का एक साथ सेवन करने से शरीर में असंतुलन पैदा हो सकता है, जिससे पाचन संबंधी समस्याएं हो सकती हैं। आठवीं चीज है मछली। आयुर्वेद के अनुसार मछली और मूली का सेवन एक साथ नहीं करना चाहिए, क्योंकि दोनों की प्रकृति अलग होती है।
इससे शरीर में विषाक्तता बढ़ सकती है और स्किन एलर्जी या अन्य स्वास्थ्य समस्याएं हो सकती हैं। तो साथियों, ये थी मूली या मूली के पराठे खाते समय ध्यान देने वाली बातें। और अगर आप ध्यान से मूली के पराठे खाते हैं तो इसके फायदे लाजवाब हैं। मूली के पास न्यूट्रिएंट्स की बड़ी फौज है, जिसमें vitamin K, folate, riboflavin, calcium, zinc, magnesium और कॉपर जैसे धाकड़ न्यूट्रिएंट्स शामिल होते हैं। फाइबर भरा होने की वजह से ये पेट के लिए अच्छी है। इसमें anti-cancer, anti-fungal गुण होते ही हैं। तो साथियों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना न भूलें। चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे आने वाले वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। अगली बार फिर मिलेंगे एक और रोचक और स्वास्थ्य से जुड़ी जानकारी के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, खुश रहें और सावधानियों के साथ मूली के परांठे का आनंद लें ताकि आप खुद को स्वस्थ और ऊर्जावान महसूस करें। नमस्कार।